हेलो बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर अन्जु मेडाम और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हर्दिक स्वागत है बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए एक नए पाठ के साथ उपस्थित हुई हूँ और वह पाठ है तुलसी दास के पद तुलसी दास के पद को पढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को बता दू कि कबीर दास के पद पाठ का सारा वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियो का लिंक दे दिया है यानि कि वहाँ सारा वीडियो अपलोड है आप मेसेजिन लोगों ने अभी तक वीडियो को नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक को क्लिक करके सारे वीडियो को देख सकते हैं और जो बच्चे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नया वीडियो अपलोड होगा आपको उसका तुरंत नोटिफिकेशन सबसे पहले मिन जाएगा तो अब आरंब करते हैं तुलसी दास के पद तुलसी दास के पद को पढ़ने से पहले तुलसी दास जी के बारे में एक संचित जानकारी जो आपके पुस्तक में दी गई है मैं उसको पढ़कर आपको सुनाती हूँ सुनाने का या उद्देश है कि उनसे भी संबंदित बहुत सारे प्रश्ण जो है आपके MCQ में पूछे जाते हैं मैं पढ़ाते समय उसकी चर्चा भी करते जाओंगी इसलिए आप मेरी बातों को खुब ध्यान से सुने और प्रश्णों पर भी अपना ध्यान रखे कि किस तरह के प्रश्ण आ सकते हैं परिक्षा में उस चाहे तो आप उसे नोट भी कर सकते हैं नोट करने से आपके पास वो प्रश्ण हमेशा के लिए तयार होके रह जाएंगे और आप उसका उत्तर भी लिख पाएंगे तो चलिए आरंब करते हैं तुलसी दास जी का एक संचित परिचे जो आपके किताब से हैं देखिए कभी परिचे गोस्वामी तुलसी दास जी का जन संबत 1589 विक्रम 1532 में बांदा जीले के राजापुर नामक ग्राम में हुआ था यहां से ही प्रपहला प्रश्ण बनेगा कि गोस्वामी तुलसी दास जी का जन कब और कहां हुआ था वह सरोई पारी ब्राह्मन थी इनके पिता का नाम आत्मा रमदूबे तथा माता का नाम हुलसी था इस पंक्ति को भी आप नोट कर लिजिए आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं कि उनके माता पिता का क्या नाम था तुलसी दास जी के बच्पन का नाम क्या था इसी भी अंडरलाइन कर लिजिए इनका पालन पोशन मुनिया नामक दासी ने किया यह भी एक प्रश्ण के कोटी में आता है कि उनका पालन पोशन किस ने किया था बच्वन में इस तरह से पढ़ने से आपको पूरा तुलसी दास जी का परिचे भी प्राप्त हो जाएगा याद भी हो जाएगा और परिक्षा के लिए भी आपके लिए बहुत सुविधा होगे आपको महां उत्तर लिखने में तुलसी दास जी का प्रारंबिक जीवन अत्यंत कश्ट में बीता मुनिया दासी की मिर्तियों के बाद तुलसी दास जी दरदर भटकते रहे इनकी मुलाकात स्वामी नरहरी दास से हुई जिन्होंने इन्हें रामकता का अध्यन कराया तुलसी दास कासी में आकट धर्म सास्त्रों का अध्यन करने लगे इनका बिवा दिन पंधु पाठक की सुपुत्री रतनावली से हुआ तुलसी दास जी रतनावली से अदिसाय प्रेम करते थे एक दिन रतनावली इन्हें बिना बताए पीहर चली गई तुलसी दास जी रात्री में ही नदी नाले पार करके रतनावली के पास पहुँची तुलसी दास्ची को इस तरह से आने के लिए रत्नावली ने धिकारा और कहा अस्थी चर्व मैं देह मम तामे ऐसी प्रीती ऐसी हो स्री राम में होत नातो भव भी ती यानि रत्नावली के फटकार में जो दोहा कहा गया है उसका एही अर्था कि जो नस्वर शरीर है उसके प्रति जदी इतनी प्रेम है तो उस राम के प्रति अगर हम प्रेम करें तो हमें संसार से भय मुक्त हो जाएंगे हम लोग हमें भय नहीं लगेगा तो इसी बात को जब धिकार करके ऐसी बात्वों को जब रत्नावली ने कहा तुलसी दास जी को तो तुलसी दास जी के क्या वज्यान चक्षू फुल गए और उसने क्या किया रतनावली की बातों से तुलसिदास अत्यद्मर माहत्वे और वापस लोट आए वह कासी जाकर सन्यासी हो गए और जीवन परियंत राम कथा और सत्संग में ही लगे रहे तुलसिदास ने राम को अपना अराध्य मान लिया और राम भक्ती में ही लीन हो गए तुलसी दास संस्कृत के महापंडित थी तो यहाँ पर तुलसी दास जी की पत्नी का नाम आप लोगों को याद रखना चाहिए तुलसी दास की पत्नी ने धिकार करके उन्हें क्या कहा था यह भी याद रखना है अब देखिए तुलसी दास जी का कावी इस्वरभक्ती, समाज सुधा और मानवता के उच्चितम आदर्श शे अनुप्रानित है तुलसी दास के कावी का मुख्य लक्ष लोकमंगल है मने राम कथा का मुख्य उद्देश जो है वह लोकमंगल की भावना है समाज के कल्यान की भावना, लोकमंगल कार्थ होता है समाज का कल्यान तुलसी दास की इस्वरभक्ती, बिनए, श्रद्धा और करुना भावना से परिपूर्ण है उनकी प्रमुख रशना है आप प्रमुख रशनाओं को देखिए सबसे प्रमुख रशना जो राम चाहित मानस है ये महाकावी की कोटी में आता है प्रमुख गरंथ मानते हैं हम लोग इसे धार्मी गरंथ के रूप में मानते हैं कावे गरंथ के रूप में मानते हैं ये राम चाहित मानस है ये उच्च कोटी का महाकावे है इत्यादि , तो आपको यहां पर बहुत सारे प्रश्न बन गए कि उनकी प्रमुक्रश्णा कॉन सी है ? तुलसीदास जी की मिर्तियू संबत 1680 विक्रम सं 1623 इस्वी में मानी जाती है और उनकी मिर्तियू जो है संबत 1680 विक्रम और सं 1623 में मानी जाती है तो तुलसी दास जी का ये एक संचित परिचे है, आप लोगों ने तुलसी दास जी के बारे में भक्तिकाल में भी पढ़ा है, आप लोगों का तुलसी दास जी के बारे में पहले ही अध्यन हो चुका है, जब आप क्लास 11 में पढ़ रहे थे, तभी आप लोगों ने भक्तिक पढ़ा है, भक्ति काल के अंतरगत, सगुन कावेधारा के अंतरगत, आपने राम भक्ति कावेधारा को पढ़ा है, जिसके प्रतिनी थी कभी तुलसी दास जी थी, वहाँ पर उन्हें आपने राम कावी की परिविर्तियों का भी विवेचन किया है, उसे भी पढ़ा है, तो तो अब चलते हैं हम लोग कि तुलसी दास जिनने ऐसा क्या लिखा जिसे आज हम लोग अपने पाठी पुस्तक में पढ़ रहे हैं तो तुलसी दास जिनने राम चाहित मानस लिखा है दोहा चौपाई की अंतरगत इनकी जो सैली है यह भी आप लोग लिखके रख लिजिए कि उनकी सैली क्या है दोहा चौपाई की सैली तो चौपाई में चाल चरल है तो आप जो है यहाँ पर पढ़ेंगे मित्रता का महत्व कि एक सच्चा मित्र को कैसा होना चाहिए तो यह जो प्रसंग आप लोग पढ़ेंगे यह है राम चरित मानस से और वह भी किसकिंधा कांड़ से जहां पर राम और सुग्रीव के आपस में बाचित होती है और राम जो है हर तरह से सुग्रीव की सहायता करना चाहते हैं और करते भी हैं एक सच्चे मित्र के नाते और राम ने सुग्रीव को एक सच्चा मित्र कैसा होना चाहिए, एक सच्चे मित्र का स्वभाव कैसा होता है, इसके बारे में बतलाया है तो आज हम लोग इसी को पढ़ेंगे तो चलिए आरम में करते हैं, देखिए इसके अंतरगत हम लोग कितने चौपाई पढ़ रहे हैं, इसके अंतरगत हम लोग पढ़ेंगे 5 चौपाई देखिए लिखा हुआ 2, 3, 4, 5 इदर पहला तो आज हम लोग 2 चौपाई को पढ़ेंगे देखिए, जेना मित्र दुख हो ही दुखारी, तिनहीं बिलोकत पातक भारी यहां पर पुलसी दास जी का कहना है कि जेना मित्र दुख हो ही दुखारी, तिनहीं बिलोकत पातक भारी अब इसके साथ आप जो है इसके जो कठीन सब्ध है उसके अर्थ को भी देखिए प्रथम चौपाई जो मैंने पढ़के आपको सुनाया उसके जो कठीन सब्ध है उसको पहले देखिए हो ही मतलब होता है हो ही मतलब होता है दुखारी मतलब दुखी तिनही मतलब उसको बिलोकत देखने से पातक उन्हें पाप भारी मतलब बड़ा निच मतलब अपना गिरी का अर्थ है परवत सम का अर्थ है समान या बराबर रच का अर्थ है धूल और मेरू का है परवत फिर से एक बाद देखिए हो ही का होता है दुखारी का दुखी तिनही का उसको बिलोकत का देखने से पातक का पाप भारी का बड़ा निच मतलब अपना गिरी का अर्थ है परवत सम मने, समान, बराबर, रज, धूल, मेरू मतलब परवत अब चलिए इसका अर्थ देखिए तुलसी दाज ये कहते हैं जे नाम मित्र, जे मतलब जो यानि ऐसा मित्र नामन नहीं है यानि कहने करते हुआ वह मित्र नहीं है दुख होई दुखारी, जो अपने मित्र के दुख से दुखी नहीं होता है वह व्यक्ति मित्र कहलाने योगे नहीं है इसका अर्थ हुआ वह व्यक्ति मित्र कहलाने योगे नहीं है जो अपने मित्र के दुख से दुखी नहीं होता है तिनहीं बिलोकत पातक भारी ऐसे व्यक्ति को देखने से भी बड़ा भारी पाप लगता है, जो मित्र के दुख को दुख नहीं समझता है, या मित्र के दुख से दुखी नहीं होता है, उस व्यक्ति को देखने में भी पाप लगता है, बड़ा पाप लगता है, निज दुख गिरिसम रज करी जाना मित्र का दुख रज मेरू समाना अग तुलसिदास जी मित्रता की परिभासा देते वे कहते हैं मित्र की परिभासा देते वे कहते हैं कि सच्चा मित्र वही होता है जो क्या करता है? निज दुख, अपना दुख, गिरिसम, अपना जो दुख था, वो पहार जैसा था, बहुत बड़ा था, लेकिन रज करी जाना, उसे धूल के समान जाना वह व्यक्ति जो अपने पहार जैसे दुख को भी धूल के समान जानता है और क्या करता है? मित्र का दुख रज मेरू समाना, और अपने मित्र के दुख को जो धूल के समान है, उसे परवत के समान बड़ा मानता है यानि मित्र के दुख के सामने अपने दुखों की चिंता नहीं करता है ऐसा व्यक्ति ही मित्र कहलाने योग्य है, जो अपने मित्र के दुख से दुखी होता है अपने मित्र के छोटे से छोटे दुख को भी बहुत बड़ा मान कर उसे सहायता करता है और अपने दुख को मित्र के दुख के सामने बहुत छोटा मानता है यानि मित्र के छोटे दुख को बहुत बड़ा माना और अपने बड़े से बड़े दुख को मित्र के दुख के सामने इंदम धूल के समान समझता है यहीं अपने दुख की परवा नहीं करता है मित्र के थोटे से तकलीप में वह दोड़ कर जाकर सहायता करता है अपने दुख की परवा नहीं करता है वही व्यक्ति मित्रता के योग्य है जो व्यक्ति अपने मित्र के दुख से दुख्षी नहीं होता है वह व्यक्ति को देखने से भी पाप लगता है ये तुलसी दास्दी का कहना है और राम ने सुग्रीव से ये बाते कही अब दूसरा पाई देखते हैं जिनके असिमती सहजन आई तेसट कतहटी करत मिताई कूपत निवारी सूपन्थ चलावा गुन प्रकटे अव गुन ही दुरावा अब इसके अर्थ को देख लीजे एक बार जिनके मदलब जिसके असिमती मने बुद्धी में सट दूस्ट या मुर्ख यो दूस्ट होते हैं आच्छो मुर्खी होते हैं हटी मने जिद या व्यर्थ इसके जिद करते हैं जिद करना बेकार है यहां पर हटकार्थ जिद है व्यर्थ मिताई दोस्ती कूपत मने खराब रास्ता निवारी मने निवारन सूपंध मने सही रास्ता प्रगटे मने अभिव्यक्त करना बतलाना दुरावा मतब छिपाना यह पर फिर से अर्थ बता रही हूं जिन्ह के यानि जिसके असीमती उने बुद्धी में सट मतलब दुष्ट या मुर्ख हटी उने जिद या बेर्थ मिताई अथा दोस्ती कूपत यह खराब रास्ता निवारी मतलब निवारन सूपंध मतलब सही रास्ता प्रगटे अभिव्यक्त करना दुरावा मतलब छिप पाना अब इसके अर्थ को देखिए तुलसी दाज जी कहते हैं जिनके असीमती सहज ना आई 63 कत हटी करत निपाई ऐसा मेत्र जिसकी बुद्धी सहज ना हो जिसके मन में सरलता ना हो ऐसे दुष्ट या मुर्ख से ब्यर्थ में ही करत मिताई ऐसे मिताई मतलब दोस्ती दोस्ती करना बेकार है जिसकी बुद्धी सहज सरल ना हो उस दुष्ट या मुर्ख से मित्रता करना बेकार है हम जबर्जस्ती उससे दोस्ती निभा रहे हैं उस मित्रता का कोई लाभी नहीं है वह मित्रता पिकार है क्योंकि जो अच्छा मित्र होता वो क्या करता है कूपत निवारी सूपन्थ चलावा क्योंकि जो सच्चा मित्र होता है वह हमें कूपन्थ निवारी खराव रास्ते से हमें चलने से बचाता है, रोकता है, वह हमें बुरे रास्ते पर चलने नहीं देता है, सूपन्थ चलावा, वह हमें अच्छे रास्ते की ओर अग्रसर करता है, हमें बुराई से बचाता है, और हमें अच्छाई की तरफ अग्रसर करता है, ये है सच्चे मित्र की विशेष्था, गुन प्रकटे अवगुन ही दुरावा ऐसे मित्र क्या करते हैं? हमारे गुनों को सबके सामने अभिव्यक्त करते हैं, बतलाते हैं हमारे गुनों को सबके सामने प्रकास में लाते हैं और हमारे गुनों को, हमारे अवगुनों को क्या करते हैं? चिपाते हैं वे किसी के सामने बतलाते नहीं हैं क्यों नहीं बतलाते हैं क्योंकि उससे क्या होगे हमारी निंदा होगी न और एक सच्चा मित्र ऐसा कभी नहीं चाहता है कि उसके मित्र की निंदा हो लेकिन यहां यह कहने कार्थ नहीं है कि जब उसके गुन को बताया जा रह और उसके दुर्गुनों को छिपाया जा रहा है तो वह सच्चा मित्र जो है वह गलत कारे कर रहा है वह तो आपड़तक्च रूप से उसे बुरे रास्ते पर चलने से रोकता है और अच्छाई की और अग्रसर कराता है तो इसलिए वह किसी के सामने अपने मित्र की निंदा न सच्चे मित्र की यही विशेष्टा है यहां पर मैं एक बात आपनों को बता देती हूं कि आपनों के फाइनल एक्जाम में जो डॉंग क्वेश्चन होते हैं उसमें तुलसी दास जी के पर्द स्पाट से यह प्रश्ण बहुत बार ही आया है कि तुलसी दास जी के अनुसा सच्चे मित्र की क्या विशेष्टाएं होती है इसका विवेचन कीजिए तो इस प्रश्ण का उत्तर अभी जो मैं आपनों को अर्थ बता रही हूं इसी में छिपा हुआ है कि तुलसी दास जीने आरंब से ही एक सच्चे मित्र यह क्या विशेष्टा होनी चाहिए इस पर प्रकाश डाला है तो जैसे जैसे मैं अर्थ बता रही हूँ आप उसे अगर वैसे वैसे ही लिखते जाएंगे तो आपका यह प्रश्ण जो है प्रश्ण का उत्तर कम्प्लीट हो जाएगा उम्मीद है मेरी बातें आपको समझ में आ गई होगी तुलसी दाश्जी ने सच्चे मित्र की जो विशेष्टा बताई है उसे आप समझे होंगे और मेरे समझाने के बाद आप उसे अवश्य अपने कॉपी में भी लिख लेंगे मैंने जिन प्रशनों का उल्ले किया है कि आपके MCQ में आता है उसे भी आप अवश्य लिखेंगे क्योंकि बात में हो सकता आपके दिमाग से कुछ बाते निकाई जाए हर बात हमेशा सबको याद नहीं होती है तो आप क्या करेंगे वीडियो को देखते हुए वीडियो को चीज को समझ करके सारी बातों को कॉपी पर लिखने की कोसिस करें देखेंगे आपको सफलता अवश्य बने लेगे तो उम्मीद करती हुँ या वीडियो आपको पसंद आया इसे लाइक अवश्य करें अपने सभी मित्रों में इसे सेयर करें क्योंकि सच्चे मित्रे कि यही भैचान है कि वह दूसरे की सहायता करता है सब्सक्राइब भी जरूर करें तो चलिए आज का वीडियो यहीं समाप्त कर रही हूँ तुलसिदास जी के पत को लेकर फिर अगले वीडियो में मैं फिर से आपके सामनी उपस्तित रहूंगी सुब कामनाओं के साथ धन्यवाद झाल